आज के इस पंडित जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम में आप सबका हृदय से स्वागत है। राष्ट्रपिता महात्मा गांधी, भारतीय संविधान के रचयिता परम पूज्य डॉक्टर बाबा साहब आम्बेडकर 26/11 के हादसे में जो लोग शहीद हुए हैं, जिन्होंने इस देश के स्वतंत्रता आंदोलन में भाग लेकर अपने प्राण न्योछावर किए, उन तमाम महान व्यक्तियों को मैं अभिवादन करता हूं। मंच पर विराजमान आदरणीय श्री के राजू जी, आदरणीय डॉक्टर के जयकुमार जी, आदरणीय श्री कमल किशोर कमांडो जी, हमारे झारखंड के अध्यक्ष हमारे भाई जय किशन जी, मंच पर विराजमान सुरेश कुमार जी, भाई शिवराम जी, सभी akhil bhartiya congress कमेटी अनुसूचित जाति विभाग के राष्ट्रीय पदाधिकारी, मुंबई से आए हमारे सांसद एकनाथ राव गायकवाड़ जी, सारे प्रदेशों से आए अनुसूचित जाति विभाग के चेयरमैन, इस समारोह में सम्मिलित सभी मेरी माताएं, बहनें, भाई और दोस्तों, आज 26 नवंबर संविधान दिवस। यह दिवस हमारे लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है कि इस दिवस पर हम दलित कुचले समाज को, अल्पसंख्यक समाज को एक आशा का किरण इस देश में हमें प्रदान किया है। इस दिवस का महत्व ध्यान में रखते हुए हमारे akhil bhartiya congress कमेटी के अध्यक्ष श्री राहुल गांधी जी ने चुनाव में व्यस्तता होने के बावजूद भी हमें शुभकामनाएं भेजी है। आज सुबह राजस्थान प्रस्थान करते वक्त उन्होंने श्री के राजू जी को कहा कि आप जाकर मेरा संदेश तमाम कांग्रेस वासियों के पास पहुंचाइए। मैं उनका सहृदय धन्यवाद देना चाहूंगा। कम्युनिस्ट पार्टी मार्क्सिस्ट के अध्यक्ष श्री सीताराम येचुरी जी ने भी त्रिपुर, त्रिपुरा में उनके पार्टी का अधिवेशन चल रहा, इसलिए उन्होंने कहा कि मैं आना चाहता था लेकिन मैं आ नहीं सका, मेरी तरफ से सभी से आप क्षमा मांगना और इस दिवस की शुभकामनाएं देना। मैं उनका भी सहृदय धन्यवाद करना चाहूंगा। 2014 में कुछ लोग इस चुनाव के दरमियान कहने लगे, जो हमारी विपक्षी पार्टी थी उस समय भारतीय जनता पार्टी और मोदी जी, इन्होंने दोनों ने कहा कि हमें कांग्रेस मुक्त भारत चाहिए, हम अच्छे दिन देंगे। लोगों को लगा कि हम अच्छे दिन देंगे, अच्छे दिन मिलेंगे। लोगों ने वोट किया, सत्ता में आए। लेकिन आप लोग कभी समझ नहीं पाए इस बात को कि वे सत्ता में आकर उन्होंने क्या गुल खिलाने चाहिए थे। किसी ने कहा कि बर्बाद गुलिस्ता करने को बस एक उल्लू काफी था, बर्बाद गुलिस्ता करने को बस एक उल्लू काफी था, अब हर शाख पे उल्लू बैठा है, अंजामे गुलिस्ता क्या होगा। लेकिन अब उन शाखों पे अच्छे दिन शुरू हो रहे हैं। आने वाले 11 दिसंबर को इस देश में 5 राज्यों के चुनाव के निकाल आएंगे, चुनाव का रिजल्ट आएगा, जवाब दिया जाएगा कि इस देश में अच्छे दिन क्या है। आप कांग्रेस मुक्त भारत की बात करते थे, वह नारा कांग्रेस मुक्त भारत का नहीं था, तो वह नारा संविधान मुक्त भारत का था। किसी ने भी नहीं समझा कि इसके पहले उन्होंने कांग्रेस मुक्त भारत क्यों कहा, क्योंकि इस देश के अंदर पिछले 70 सालों में जो लोकतंत्र आज भी हमें दिख रहा है, वो लोकतंत्र केवल और केवल कांग्रेस पार्टी की वजह से लोकतंत्र यहां पर है। दोस्तों, बाबा साहब आंबेडकर जी ने इसे पहचाना था। उन्होंने कहा कि किसी भी गलत आदमी के हाथ में अगर इस देश की सत्ता जाएगी और उस सत्ता में अगर आप भागीदार बनोगे तो पता नहीं इस देश का क्या हश्र होगा। पिछले साढ़े चार सालों के अंदर लगातार संविधान के ऊपर जो हमले हो रहे हैं, संविधान को ध्वस्त करने की जो बात की जा रही है, संविधान की हर कलम को यहां पर तोड़ा मरोड़ा जा रहा है, वो सारा चित्र आपके सामने है। कई वक्ताओं ने यहां आज आपको मार्गदर्शन किया, कई वक्ताओं ने अपने विचार रखे, लेकिन आप जाते वक्त ये जरूर सोचना कि सत्तर साल में कांग्रेस ने इस देश को 21वीं सदी का भारत बनाने का प्रयास किया, संसार की महाशक्ति बनाने का प्रयास किया। चाहे वो गरीब हो, चाहे वो अमीर हो, चाहे वो मुसलमान हो, चाहे दलित हो, चाहे वो हिंदू हो, चाहे ब्राह्मण हो, सभी को एक साथ एक धागे से पिरोने का काम, एक माला में सजाने का काम कांग्रेस पार्टी ने किया दोस्तों। और आज वे चाहते हैं कि इस देश के संविधान को बदलने का। कई लोग इसके मजाक भी उड़ा रहे होंगे कि नितिन राउत आए यहां पर के राजू जी के जगह पर आए, तब से संविधान संविधान की बातें कर रहे। ये बात है क्या? मैं आपको बताना चाहूंगा कि करीबन एक महीना पहले मैं ग्रीन पार्क में मेरे दोस्त के घर पे रुका था। सुबह मॉर्निंग वॉक को जब मैं ग्रीन पार्क में गया, मैंने देखा कि वहां के खुले बगीचे में एक सैफरन भगवा झंडा गाड़ कर रखा गया था। 200-300 लोग वहां बैठे हुए थे और संघ का प्रचारक उनको बता रहा था कि यह झंडा, यह झंडा हमारा प्रतीक है, यह झंडा हमारे संघ का प्रतीक है, यह झंडा हमारे हिंदू राष्ट्र का प्रतीक है। भारत का जो तिरंगा था वो तिरंगे को हमारे सरसंघ चालक केशवराव हेडगेवार ने उस समय विरोध किया था और आज भी हमको उसका विरोध है। दोस्तों, हमें इस देश का तिरंगा हटाना है, हमें इस देश का यह सैफरन, यह झंडा इस देश में लाना है। दोस्तों, ये बातें पिछले सत्तर साल में कई बार आरएसएस ने करने की कोशिश की, लेकिन वे भूल गए कि इस देश में जो सरदार वल्लभ भाई पटेल, जिनका सबसे ऊंचा पुतला इन्होंने गुजरात में लगाया, उन्होंने इनको बयान इसलिए किया था कि आप देश को तोड़ने की बात करते हो, देश को जोड़ने की बात नहीं करते।
ये लोग इस देश में जब से सत्ता आई है, समाज का विघटन करना चा, चालू किया इन्होंने। चाहे वो हिंदू हो, चाहे मुसलमान हो, चाहे बौद्ध हो, चाहे सिख हो, इनमें लड़ाने का काम किया। लेखक, विचारवंत साहित्य को मरवाने का काम किया। इस देश का चाहे प्रेस हो, मीडिया हो, सुप्रीम कोर्ट हो, चाहे संसद हो, किसी को भी सही ढंग से चलने नहीं दिया है। जाते जाते सोचो कि इनकी मंशा क्या है। इनकी मंशा कांग्रेस मुक्त भारत की नहीं, तो संविधान मुक्त भारत की है। इसके खिलाफ लड़ना है। अभी आपने जो लॉन्चिंग देखा यहां पर, वो लॉन्चिंग इसलिए की गई कि अगले नब्बे दिन तक के पूरे देश के अंदर हमने हमारे डिपार्टमेंट के तरह तहत संविधान से स्वाभिमान का कार्यक्रम जारी किया है। उसके तहत आपको बताना है कि यह पार्टी, भारतीय जनता पार्टी ने किस ढंग से इस देश में अपना कार्यक्रम लागू करने का काम किया है और कांग्रेस पार्टी उसकी विचारधारा क्या है, परम पूज्य डॉक्टर बाबा साहब आंबेडकर क्या चाहते थे और क्यों इस देश का संविधान हमारे लिए महत्वपूर्ण है। मैं पूछना चाहता हूं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी से कि अगर आप इस देश के सही मायने में संविधान से अगर प्रधानमंत्री बने हो, आप संसद के सामने घुटने टेक के सलामी देते हो, तो फिर जापान देश में आप जब गए, जापान के प्रधानमंत्री को मिले, तो आपने उनको भगवत गीता क्यों दी, उनको भारतीय संविधान क्यों भेंट नहीं किया? एक देश जब दूसरे देश से मिलने जाता है, एक देश का प्रधानमंत्री जब दूसरे प्रधानमंत्री को मिलता है, अपने देश की बात करता है, ना कि धर्म की बात करता है। धर्म तो हमारा भी है, धर्म आपका भी है, लेकिन इस देश में जब देश की बात आती है तो कांग्रेस पार्टी ने सबसे पहले देश को चुना है। परम पूज्य डॉक्टर बाबा साहब आंबेडकर जी ने देश को प्राधान्य दिया है। इसलिए दोस्तों, ये लड़ाई इतनी आसान नहीं है। इस लड़ाई को अंतिम रूप अगर देना है, ग्यारह दिसंबर को तो रिजल्ट आएंगे ही, लेकिन आने वाले दिनों में आपको दो हज़ार उन्नीस में विचार करना होगा कि भारतीय जनता पार्टी चाहिए या कांग्रेस पार्टी चाहिए। इसीलिए आज कुछ एक्टिविस्ट भी हमारे बीच में आए, दूसरे पार्टी के लोग भी हमारे बीच में आए, उन्होंने हमको बताने की कोशिश की। यही विचारों को लेकर आप सब आज यहां से अपने अपने प्रदेशों में जाए, नब्बे दिनों का कार्यक्रम लागू करे। जो वेबसाइट लॉन्च हुई है उस पर हमने निबंध स्पर्धा रखी है संविधान पर, संविधान कल आज और कल। उसके बाद जगह जगह पर जहां पर भी आप संविधान पे चर्चा करोगे, उसके क्लिपिंग्स अगर आप भेजोगे उसको भी हम हमारे बीच में लेंगे। और एक अच्छा स्पर्धात्मक कार्यक्रम, लोगों का जन जागरण का जागृति का कार्यक्रम इस डिपार्टमेंट के तहत राजू जी हम यहाँ करने जा रहे हैं। मैं समझता हूँ कि इस नब्बे दिन के कार्यक्रम में पूरे देश के अंदर एक अच्छे विचारों का आदान प्रदान होगा। आप लोग भी जी जानकर इसमें, इस संकल्प में उतरेंगे, यही विश्वास यहाँ व्यक्त करता हूँ। और मेरे विचारों को यही रोककर पुनः एक बार आपका मनोपूर्वक आभार मानता हूँ। धन्यवाद, नमस्कार, जय भीम।